हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रदीप स्वागत करता हूं आप सभी का अपने एक नए वीडियो में। Friends, Jharkhand staff selection commission ने RIMS third grade combined competitive examination 2022 भर्ती के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करके सबमिट करने का लिंक जारी कर दिया है। अगर आप भी इस भर्ती के लिए इंटरेस्टेड हो और एलिजिबल हो तो आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करके ऑनलाइन सबमिट कर सकते हो। अगर आपको पता नहीं है कि इस भर्ती के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करके किस तरह से सबमिट करना है तो आप इस वीडियो पर बने रहें, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं कि आप इस भर्ती के लिए ऑनलाइन अप्लाई किस तरह से करोगे। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो सब्सक्राइब करके जुड़े रहें हमारे साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के ऑफिशियल वेबसाइट के होम पेज पर आना होगा। आपके सुविधा के लिए इस वेबसाइट का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके उस दिए हुए लिंक पर क्लिक करके आसानी से इस वेबसाइट तक पहुंच सकते हो। इस पेज पर आने के बाद जैसे ही आप थोड़ा सा नीचे जाओगे आपको एप्लीकेशन फॉर्म्स अप्लाई लिखा हुआ देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आप एक नए पेज पर पहुंच जाओगे और इस नए पेज पर आने के बाद आपको online application for RTG CCE 2022 लिखा हुआ देखने को मिलेगा और इसके सामने ही आपको अप्लाई नाउ लिखा हुआ देखने को मिलेगा। आपको अप्लाई नाउ पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके स्क्रीन पर एक मैसेज देखने को मिलेगा और इस मैसेज के ओके पर आपको क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करते ही आप एक नए पेज पर पहुंच जाओगे और इस नए पेज पर आते ही आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लिखा हुआ देखने को मिलेगा। तो इन्फॉर्मेशन ये है कि अप्लाई करने से पहले आपको नीचे के सारे इंस्ट्रक्शंस को अच्छे से पढ़ने के लिए कहा जा रहा है। तो इंस्ट्रक्शन ये है कि यूजर आईडी और पासवर्ड रिसीव करने के लिए कैंडिडेट्स को नीचे मेंशन किए हुए सारे डिटेल्स को अच्छे से फिल करना होगा। कैंडिडेट्स को अपना यूजर आईडी और पासवर्ड उनके रजिस्टर ईमेल आईडी पर या रजिस्टर मोबाइल नंबर पर मिलेगा। एप्लीकेशन फॉर्म को कंप्लीट करने के लिए इसी यूजर आईडी और पासवर्ड के हेल्प से आपको लॉगिन करना होगा और आपको अपना नाम, date of birth, mobile number और ईमेल आईडी अच्छे से फिल करना है, क्योंकि रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के बाद आप इन डिटेल्स को चेंज नहीं कर सकते। इन इंस्ट्रक्शंस के नीचे आपको कुछ इंपॉर्टेंट लिंक्स मिलेंगे और ये सारे लिंक्स आपके सुविधा के लिए दिया गया है। अगर आपको ज़रूरत पड़े तो उन लिंक्स का यूज कर सकते हो। इसके साथ ही यहाँ पर आपको रजिस्टर का और लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा। तो लॉगिन का ऑप्शन ऐसे कैंडिडेट्स के लिए है जिन्होंने पहले ही अपने लिए रजिस्ट्रेशन किया हुआ है लेकिन फॉर्म को पूरा फिल नहीं किया है। तो ऐसे कैंडिडेट को लॉगिन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही वे लॉगिन पर क्लिक करेंगे एक नए पेज पर पहुंच जाएंगे और इस पेज पर आने के बाद अपना यूजर आईडी यहाँ पर एंटर करके, पासवर्ड यहाँ पर एंटर करके, यहाँ पर दिए हुए कैप्चा कोड को यहाँ पर एंटर करके लॉगिन करके अपने एप्लीकेशन फॉर्म को कंप्लीट कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आपको रजिस्टर पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप रजिस्टर पर क्लिक करोगे आपको एक मैसेज देखने को मिलेगा। इस मैसेज को यहाँ से आपको कट कर देना है। जैसे ही इस मैसेज को कट करोगे आप एक नए पेज पर पहुंच जाओगे और इस नए पेज पर आने के बाद आपको फिर से कुछ इंस्ट्रक्शंस लिखा हुआ देखने को मिलेगा और जिसमें से एक इंस्ट्रक्शन ये भी है कि एप्लीकेशन फ़ी एक बार डिपॉजिट करने के बाद आपको किसी भी हाल में रिफंड नहीं किया जाएगा। इसके नीचे आपको अपना यूजर आईडी और पासवर्ड पाने के लिए रजिस्टर करने को कहा जाएगा।
यहाँ पर आपको एक नोट लिखा हुआ देखने को मिलेगा जिसमें यह कहा गया है कि नीचे के सारे डिटेल्स को आपको उसी तरह से एंटर करना है जिस तरह से आपके क्लास टेंथ के सर्टिफिकेट में या क्लास टेंथ के इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट में है। एग्जामिनेशन सेंटर में आपको आईडी प्रूफ लेकर जाना पड़ेगा जिसमें ये सारे डिटेल्स मैच करने चाहिए। इस नोट के नीचे आपको अपना नाम एंटर करना होगा और नाम एंटर करने का कंडीशन ये है कि आपको अपना नाम अपने मैट्रिकुलेशन के सर्टिफिकेट के अनुसार एंटर करना है। इसके साथ ही आपके नाम से पहले कोई सैल्यूटेशन जैसे कि डॉक्टर, मिस्टर, मिसेज, श्री, श्रीमती या प्रोफेसर इत्यादि ऐसा कुछ भी नहीं लगाना है। तो यहाँ पर आपको अपना फर्स्ट नाम एंटर करना है, इसके बाद मिडिल नाम एंटर करना है, इसके बाद लास्ट नाम एंटर करना है। अगर आपका लास्ट नेम नहीं है तो आपको अपना फर्स्ट नाम लास्ट नेम के जगह पर भी एंटर करना होगा। नाम एंटर करने के बाद आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना होगा। तो आप मेल, फीमेल या अदर जिस जेंडर से हो उस जेंडर को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर एंटर करना होगा। तो आपको अपना डेट ऑफ बर्थ उसी तरह से एंटर करना है जिस तरह से आपके मैट्रिकुलेशन, टेंथ या एसएससी के सर्टिफिकेट में है। डेट ऑफ बर्थ एंटर करने के बाद आपको एक वैलिड मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके साथ ही इसी मोबाइल नंबर को यहाँ पर फिर से एंटर करके आप अपने मोबाइल नंबर को कंफर्म कर लें। मोबाइल नंबर कंफर्म करने के बाद आपको अपना ईमेल एड्रेस यहाँ पर एंटर करना होगा और इसी ईमेल एड्रेस को यहाँ पर फिर से एंटर करके आप अपने ईमेल एड्रेस को भी कंफर्म कर लें। मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस एंटर करते टाइम आपको ये ध्यान में रखना है कि आप जो भी मोबाइल नंबर या ईमेल एड्रेस यहाँ पर एंटर करोगे वो वैलिड होना चाहिए, क्योंकि इस रिक्रूटमेंट से संबंधित जितने भी इंफॉर्मेशन आपको भेजे जाएंगे वो सारे इंफॉर्मेशन आपको उसी मोबाइल नंबर पर और ईमेल एड्रेस पर भेजे जाएंगे। इसके नीचे आपको अपना ओटीपी जनरेट करने के लिए कहा जाएगा, जिसके लिए आपको जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आप देखोगे कि आपके स्क्रीन पर एक कैप्चा एंटर करने के लिए कहा जा रहा है। तो जो भी कैप्चा कोड मिले उस कैप्चा कोड को यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करोगे आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर और रजिस्टर ईमेल आईडी पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। इसके साथ ही आपके स्क्रीन पर एक मैसेज देखने को मिलेगा कि आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर और रजिस्टर ईमेल आईडी पर एक ओटीपी भेजा गया है, उसी ओटीपी को आप यूज करें। तो यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना होगा। तो आपको जो भी ओटीपी मिले उस ओटीपी को यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद वैलिडेट ओटीपी पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके स्क्रीन पर एक मैसेज देखने को मिलेगा कि आपके ओटीपी को सफलतापूर्वक वैलिडेट किया जा चुका है। तो यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना होगा। ओटीपी वैलिडेट करने के बाद नीचे आपको एक डिक्लेरेशन देखने को मिलेगा जिसे एग्री करना है। इस डिक्लेरेशन को एग्री करने के लिए यहाँ पर दिख रहे स्क्वायर बॉक्स में आपको टिक करना होगा। इस स्क्वायर बॉक्स में टिक करने का मतलब यह है कि यहाँ पर जो भी डिक्लेरेशन दिया गया है उस डिक्लेरेशन को आपने एग्री कर लिया है। डिक्लेरेशन एग्री करने के बाद नीचे आपको एक कैप्चा कोड मिलेगा, तो आपको जो भी कैप्चा कोड मिले उस कैप्चा कोड को यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करना होगा। सबमिट पर क्लिक करते ही आपके स्क्रीन पर एक मैसेज देखने को मिलेगा जिसमें यह लिखा होगा कि एक बार सबमिट करने के बाद अपने डिटेल्स को आप मॉडिफाई नहीं कर सकते।
सबमिट करने से पहले आप अपने डिटेल्स को अच्छे से चेक कर ले। तो आप अपने डिटेल्स को अच्छे से चेक कर ले और चेक करने के बाद आपको ओके पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करोगे आपको एक नोट मिलेगा जिसमें ये लिखा होगा कि रजिस्टर सक्सेसफुली। इसके साथ ही आपका रजिस्ट्रेशन नंबर भी लिखा हुआ देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको क्लोज को क्लिक करना होगा। जैसे ही आप क्लोज पर क्लिक करोगे आपके स्क्रीन पर एक इंस्ट्रक्शन वाला मैसेज देखने को मिलेगा। यहाँ भी आपको क्लोज पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप क्लोज पर क्लिक करोगे आप एक नए पेज पर पहुंच जाओगे और इस नए पेज पर आने के बाद जितने भी इंफॉर्मेशंस आपने एंटर किए हैं वो सारे इंफॉर्मेशंस आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। इसके साथ ही आपको यहाँ पर अपने और भी इंफॉर्मेशंस एंटर करने होंगे। इसके लिए आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना होगा। जैसे ही आप नीचे जाओगे आपसे ये पूछा जाएगा कि क्या आप एक इंडियन सिटीजन हो, तो अगर आप यहाँ पर नो को सेलेक्ट करते हो तो आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल नहीं माने जाओगे, इसलिए आपको यहाँ पर यस सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपसे ये पूछा जाएगा कि क्या आप झारखंड के लोकल रेसिडेंट हो। अगर आप झारखंड के लोकल रेसिडेंट नहीं हो तो आप नो को सेलेक्ट करोगे, लेकिन जैसे ही आप नो को सेलेक्ट करोगे यहाँ पर एक मैसेज देखने को मिलेगा कि आप सिर्फ जनरल कैटेगरी से ही अप्लाई कर सकते हो। इसके साथ ही अगर आप झारखंड के लोकल रेसिडेंट हो तो यहाँ पर येस को सेलेक्ट करोगे और नीचे के सारे डिटेल्स एंटर करने होंगे, जैसे कि रेसिडेंट सर्टिफिकेट का number, issuing authority, date of issue और डिस्ट्रिक्ट। इसके बाद आपको अपना मैरिटल स्टेट सेलेक्ट करना है, तो आप मैरिड या अनमेरिड जो भी हो आप उसे यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। मैरिटल स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आपको अपने फादर का नाम यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद आपको अपने मदर का नाम यहाँ पर एंटर करना होगा। अपने मदर का नाम एंटर करने के बाद आपको अपना रिजर्वेशन कैटेगरी यहाँ पर एंटर करना होगा। तो आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हो उस कैटेगरी को यहाँ पर सेलेक्ट कर दे। अगर आप जनरल कैटेगरी के अलावा किसी और कैटेगरी के हो तो आपको अपने कैटेगरी का डिटेल्स यहाँ पर एंटर करना होगा। आप अपने कैटेगरी का डिटेल्स यहाँ पर एंटर कर दें। इसके बाद आपसे ये पूछा जाएगा कि क्या आप फिजिकली हैंडीकेप्ड हो, तो अगर आप हैंडीकेप्ड हो तो यहाँ पर येस को सेलेक्ट करोगे और अपने सारे डिटेल्स नीचे एंटर करोगे। इसके साथ ही अगर आप फिजिकली हैंडीकेप्ड नहीं हो तो नो को सेलेक्ट करके आगे बढ़ सकते हो। इसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि क्या आप एक्स सर्विसमैन हो, तो अगर आप एक्स सर्विसमैन हो तो यहाँ पर येस को सेलेक्ट करके अपने सारे डिटेल्स नीचे एंटर करोगे और अगर आप एक्स सर्विसमैन नहीं हो तो यहाँ पर नो को सेलेक्ट करके आगे बढ़ सकते हो। इसके बाद आपको अपना आइडेंटिफिकेशन डिटेल यहाँ पर एंटर करना होगा, जिसके लिए यहाँ पर दो पहचान चिन्ह एंटर करने का जगह दिया हुआ है। इसमें से कम से कम एक पहचान चिन्ह आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद आपको अपना फोटो आईडी सेलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा, जिसके लिए आपको passport, PAN card, driving licence और photo pasted centralised bank passbook का ऑप्शन मिलेगा। इसमें से जो भी आईडी आपके पास है उस आईडी को यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा और उस आईडी के आइडेंटिफिकेशन नंबर को यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद आपको अपना कंप्लीट एड्रेस यहाँ पर एंटर करना होगा।
एड्रेस एंटर करने के बाद आपको अपना स्टेट यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आपको अपना सिटी या डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। सिटी या डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको अपना तालुक या तहसील यहाँ पर एंटर करना होगा। तालुक या तहसील एंटर करने के बाद आपको अपना एरिया या विलेज यहाँ पर एंटर करना होगा। विलेज और एरिया एंटर करने के बाद आपको अपना पिन कोड या पोस्टल कोड यहाँ पर एंटर करना होगा। एड्रेस डिटेल एंटर करने के बाद आप देखोगे कि यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट लिखा हुआ है, आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके स्क्रीन पर एक मैसेज देखने को मिलेगा कि आपके डेटा को सफलतापूर्वक सेव किया जा चुका है। इसके साथ ही यहाँ पर ओके का ऑप्शन मिलेगा, आपको ओके पर क्लिक करना है। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करोगे फिर से आप एक नए पेज पर पहुंच जाओगे और इस नए पेज पर आने के बाद आपसे क्वालिफिकेशंस का डिटेल यहाँ पर एंटर करने के लिए कहा जाएगा। तो सबसे पहले आपको अपने मैट्रिकुलेशन यानी कि टेंथ का डिटेल यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके लिए आपको अपने स्कूल का नाम यहाँ पर एंटर करना होगा। स्कूल का नाम एंटर करने के बाद आपको अपना बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम यहाँ पर एंटर करना होगा। बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम एंटर करने के बाद आपको अपना पासिंग ईयर यहाँ पर एंटर करना होगा। पासिंग ईयर एंटर करने के बाद आपको अपना मार्क्स यहाँ पर एंटर करना होगा। मार्क्स एंटर करने के बाद आपको अपना मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पर एंटर करना होगा। मैक्सिमम मार्क्स एंटर करने के बाद आपको अपना परसेंटेज मार्क्स यहाँ पर एंटर करना होगा। परसेंटेज मार्क्स एंटर करने के बाद आपको अपना डिवीजन यहाँ पर एंटर करना होगा। डिवीजन एंटर करने के बाद आपको अपने सर्टिफिकेट का नंबर यहाँ पर एंटर करना होगा। सर्टिफिकेट नंबर एंटर करने के बाद आपको अपने सर्टिफिकेट का इशू किया हुआ डेट यहाँ पर एंटर करना होगा। मैट्रिकुलेशन का डिटेल एंटर करने के बाद आपको अपने इंटरमीडिएट का डिटेल यहाँ पर एंटर करना होगा, जिसके लिए आपको अपने इंस्टीट्यूट या कॉलेज का नाम यहाँ पर एंटर करना होगा। इंस्टीट्यूट या कॉलेज के नाम के बाद आपको अपना बोर्ड या यूनिवर्सिटी यहाँ पर एंटर करना होगा। बोर्ड या यूनिवर्सिटी एंटर करने के बाद आपको अपना पासिंग ईयर यहाँ पर एंटर करना होगा। पासिंग ईयर एंटर करने के बाद आपको अपना मार्क्स यहाँ पर एंटर करना होगा। मार्क्स एंटर करने के बाद आपको अपना मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पर एंटर करना होगा। मैक्सिमम मार्क्स एंटर करने के बाद आपको अपना परसेंटेज मार्क्स यहाँ पर एंटर करना होगा। परसेंटेज मार्क्स एंटर करने के बाद आपको अपना डिवीजन यहाँ पर एंटर करना होगा। डिवीजन एंटर करने के बाद आपको अपने सर्टिफिकेट का नंबर यहाँ पर एंटर करना होगा। सर्टिफिकेट का नंबर एंटर करने के बाद सर्टिफिकेट इशू किए हुए डेट को यहाँ पर एंटर करना होगा। इंटरमीडिएट का डिटेल्स एंटर करने के बाद आपको अपने डिप्लोमा का डिटेल्स यहाँ पर एंटर करना होगा, जिसके लिए आपको अपने इंस्टीट्यूट या कॉलेज का नाम यहाँ पर एंटर करना होगा। इंस्टीट्यूट या कॉलेज का नाम एंटर करने के बाद आपको अपने बोर्ड का नाम यहाँ पर एंटर करना होगा। बोर्ड का नाम एंटर करने के बाद आपको अपना पासिंग ईयर यहाँ पर एंटर करना होगा। पासिंग ईयर एंटर करने के बाद आपको अपना मार्क्स यहाँ पर एंटर करना होगा। मार्क्स एंटर करने के बाद अपना मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पर एंटर करना होगा। मैक्सिमम मार्क्स एंटर करने के बाद आपको अपना परसेंटेज यहाँ पर एंटर करना होगा। परसेंटेज एंटर करने के बाद आपको अपना डिवीजन यहाँ पर एंटर करना होगा। डिवीजन एंटर करने के बाद आपको अपना सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पर एंटर करना होगा। सर्टिफिकेट नंबर एंटर करने के बाद सर्टिफिकेट इश्यू किए हुए डेट को यहाँ पर एंटर करना होगा। डिप्लोमा का डिटेल्स एंटर करने के बाद आपको अपने ग्रेजुएशन का डिटेल्स या मास्टर्स डिग्री का डिटेल्स यहाँ पर एंटर करना होगा, जिसके लिए आपको अपने इंस्टीट्यूट या कॉलेज का नाम यहाँ पर एंटर करना होगा। इंस्टीट्यूट या कॉलेज का नाम एंटर करने के बाद आपको अपने बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम यहाँ पर एंटर करना होगा।
बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम एंटर करने के बाद आपको अपना पासिंग ईयर यहाँ पर एंटर करना होगा। पासिंग ईयर एंटर करने के बाद आपको अपना मार्क्स यहाँ पर एंटर करना होगा। मार्क्स एंटर करने के बाद आपको अपना मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पर एंटर करना होगा। मैक्सिमम मार्क्स एंटर करने के बाद आपको अपना परसेंटेज यहाँ पर एंटर करना होगा। परसेंटेज एंटर करने के बाद आपको अपना डिवीजन यहाँ पर एंटर करना होगा। डिवीजन एंटर करने के बाद आपको अपना सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पर एंटर करना होगा। सर्टिफिकेट नंबर एंटर करने के बाद सर्टिफिकेट इशू किए हुए डेट को यहाँ पर एंटर करना होगा। तो अपने सारे क्वालिफिकेशन डिटेल्स को एंटर करने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करोगे, डेटा सेव करने का मैसेज आपको फिर से देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको ओके क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करते ही आप एक नए पेज पर पहुंच जाओगे और इस नए पेज पर आने के बाद आपको वैकेंसी के टाइप के बारे में पूछा जाएगा। तो इसके लिए आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, रेगुलर, बैकलॉग और बोथ। अगर आप रेगुलर वैकेंसी के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो रेगुलर को सेलेक्ट करोगे। अगर आप बैकलॉग वैकेंसी के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो बैकलॉग को सेलेक्ट करोगे और अगर आप रेगुलर और बैकलॉग दोनों के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आप बोथ को सेलेक्ट करोगे। वैकेंसी टाइप सेलेक्ट करने के बाद आपको पोस्ट सेलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा, जिसके लिए आप पोस्ट पर क्लिक करके जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो उस पोस्ट को यहां से सेलेक्ट कर सकते हो। पोस्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे फिर से आपको डेटा सेव का मैसेज देखने को मिलेगा। आपको ओके पर क्लिक करना है। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करोगे फिर से आप एक नए पेज पर पहुंच जाओगे और इस नए पेज पर आने के बाद आपके सारे एक्सपीरियंस के डिटेल्स यहां पर एंटर करने होंगे। आपको अपने एक्सपीरियंस का डिटेल्स एंटर करने के लिए ऐड न्यू रो पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप ऐड न्यू रो पर क्लिक करोगे आपके एक्सपीरियंस डिटेल्स को एंटर करने के लिए यहाँ पर स्पेस दे दिया जाएगा। आप अपने एक्सपीरियंस को यहाँ पर एंटर कर सकते हो। एक्सपीरियंस डिटेल्स में जो भी इंफॉर्मेशन आपसे मांगा जाए वो सारा इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। एक्सपीरियंस का डिटेल्स एंटर करने के बाद नीचे आपको एक डिक्लेरेशन एग्री करने के लिए कहा जाएगा, जिसके लिए यहाँ पर दिख रहे स्क्वायर बॉक्स में आपको टिक करना होगा। इस स्क्वायर बॉक्स में टिक करने के बाद नीचे आपको एक कैप्चा कोड देखने को मिलेगा। इस कैप्चा कोड को यहाँ पर एंटर करना होगा। कैप्चा कोड एंटर करने के बाद आप नीचे देखोगे कि यहाँ पर प्रीव्यू का ऑप्शन मिल रहा है। इसके हेल्प से आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म को देख सकते हो। इसके साथ ही सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करोगे आपके स्क्रीन पर एक मैसेज देखने को मिलेगा कि आपके एप्लीकेशन को सफलतापूर्वक सबमिट किया जा चुका है। यहाँ पर आपको क्लोज का ऑप्शन मिलेगा, आपको क्लोज पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लोज पर क्लिक करोगे फिर से आप एक नए पेज पर पहुंच जाओगे और इस नए पेज पर आने के बाद आपको पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा। इसके साथ ही आपको यहाँ पर यह भी देखने को मिलेगा कि आप अपने पेमेंट को 24 घंटे के बाद करें, नहीं तो आपके पेमेंट को सबमिट नहीं किया जाएगा। पेमेंट करने के 24 घंटे के बाद आपको अपना फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है। अगर आपको पता नहीं है कि आप पेमेंट किस तरह से करोगे और फोटो और सिग्नेचर किस तरह से अपलोड करोगे तो इसके डिटेल वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के आई बटन में और एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। उस वीडियो के हेल्प से आसानी से आप पेमेंट भी कर सकते हो और अपना फोटो और सिग्नेचर भी अपलोड कर सकते हो। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। इसके साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।